Welcome to Target With SAH. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSSSC की बहुप्रतीक्षित भर्ती AGTA के बारे में। AGTA विज्ञापन कब तक आएगा, AGTA भर्ती विज्ञापन फिर 2022 से आएगा या 23 से आएगा, इसके बारे में जानकारी दी जाएगी। कृषि मंत्री जी की पोस्ट का क्या मतलब है जो अभी पिछले दिनों आई थी और मैंने कम्युनिटी टैब में और टेलीग्राम पे डाल दी थी, उसका क्या मतलब है और क्या पोस्ट बढ़ेगी AGTA की। चौंतीस सौ छियालीस प्लस अठारह सौ तिरपन इसका OFFICIAL LETTER भी वायरल हुआ था, तो उसके बारे में जानकारी दी जाएगी। साथ ही साथ AGTA भर्ती संबंधित आपके जो भी सवाल हैं वो उन सभी सवालों के जवाब यहाँ पे दिए जाएंगे। जो मैंने कम्युनिटी टैब में ये पोस्ट डाली थी, इसमें आप लोगों ने जो भी सवाल पूछे हैं सभी के जवाब यहाँ पे दिए जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, पूरी बात समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या इसमें। देखिए दोस्तों, AGTA भर्ती का जो जानकारी है, विज्ञापन से रिलेटेड जो भी जानकारी मिलती है आयोग से, मैं समय समय पे आप लोगों को देता रहता हूँ। लेकिन पिछले एक सप्ताह में काफ़ी न्यूज़ आई है AGTA भर्ती से रिलेटेड और ज़्यादा मैंने वीडियो भी नहीं बनाया है क्योंकि मैं भी थोड़ा व्यस्त था। और मैंने टेलीग्राम पे और कम्युनिटी टैब में जो भी न्यूज़ आई थी पोस्ट कर दिया था। तो काफ़ी छात्र कंफ्यूज हैं, काफ़ी छात्र कमेंट कर रहे थे इस सब का क्या मतलब है, जो भी पोस्ट आई है मंत्री जी की तरफ से या जो पोस्ट बढ़ने की जो पोस्ट आई है, लेटर आया था, तो उससे रिलेटेड जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मंत्री जी की इस पोस्ट के बारे में। तो बहुत से छात्र कमेंट कर रहे थे कि जब मैंने ये पोस्ट डाली थी टेलीग्राम पे और कम्युनिटी टैब में, तो बोल रहे थे ये फर्जी है, एडिटेड है। तो आप लोगों को बता दें ये एडिटेड नहीं है, क्योंकि छात्र बोल रहे थे एक्स पे पूरा एक्स, जिसको पहले ट्विटर बोलते थे, तो एक्स पे छात्रों ने ये देखा जाके तो उनको ये पोस्ट नहीं दिखाई पड़ी, क्योंकि ये एक्स पे ये पोस्ट है ही नहीं। ये पोस्ट आपको देखने के लिए मंत्री जी का जो चैनल पेज है, फेसबुक पेज, उस पर जाना पड़ेगा। फेसबुक पे आप लोगों को ये पोस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो जिस डेट को मैंने टेलीग्राम में ये पोस्ट डाली थी उस डेट पे आप लोग इनके पेज पे जाके ये पोस्ट देख सकते हैं, ठीक है। तो इस पोस्ट को समझने के लिए एक बार इसको पढ़ लेते हैं, फिर उसका एनालिसिस करते हैं। देखिए, आज अपने कार्यालय में कृषि तकनीकी सहायकों के लंब लंबित भर्ती के संदर्भ में अधीनस्थ चयन आयोग के अध्यक्ष श्री प्रवीण कुमार जी, आयोग के सचिव और कृषि सचिव श्री राजशेखर जी, अपर निदेशक एनआईसी, कृषि निदेशक प्रशासन तथा अन्य अधिकारियों के साथ बैठक पर कृषि तकनीक सहायक भर्ती 2020-21 और 22-23 के भेजे गए अध्याचन और उनके प्रगति के संदर्भ में समीक्षा की। माननीय सर्वोच्च न्यायालय के अनुपालन में उनके निर्देशों के अनुरूप लोक सेवा आयोग से प्राप्त नामों को एनआईसी के फॉर्मेट पर शीघ्र डालने और उसका वर्ष दो हज़ार बाईस सॉरी बारह तेरह, ठीक है, वर्ष दो हज़ार बारह तेरह में लोक सेवा आयोग के भीतर उनके फॉर्म और हस्ताक्षर को शीघ्र मांग मांग कर अपलोड कराने के निर्देश दिए। तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश दिनांक 30 मई 2019 के क्रम में उन सभी 906 याचियों तथा प्रयागराज उच्च न्यायालय में गए याचियों कुल मिलाकर तेरह सौ बयासी के प्राप्त नामों को कृषि विभाग के वेबसाइट वेबसाइट पर डालने के निर्देश दिए। इसके उपरांत दो हिंदी और एक अंग्रेजी के समाचार पत्र में विज्ञापन वेबसाइट के साथ डालकर विज्ञापित कर, करने के निर्देश दिए, जिससे यदि उस समय का कोई माननीय सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में गया हो और उसका नाम सूची में नहीं हो तो उसे समय सीमा के भीतर अपने प्रमाणों को दे दे, जिससे उन्हें भी भर्ती परीक्षा में भाग लेने का अवसर मिल जाए, जिससे भर्ती में भर्ती में आ रही कठिनाइयों का निवारण किया जा सके। तो इसमें देखिए फ़ोटो भी अटैच किए गए हैं, ठीक है, इसमें फ़ोटो अटैच किए गए हैं, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे जो मीटिंग हुई थी उससे रिलेटेड फ़ोटो भी ये पोस्ट किया गया है। मंत्री जी बैठे हैं, कृषि मंत्री, और ये प्रवीण कुमार जी हैं आयोग के सचिव अध्यक्ष, ठीक है, अध्यक्ष हैं प्रवीण कुमार जी, सचिव हैं अवनीश कुमार, ठीक है। और यहाँ मीटिंग में प्रवीण कुमार जी बैठे हुए हैं जो कि आयोग के अध्यक्ष हैं, यही यहाँ पे लिखा हुआ है अध्यक्ष श्री प्रवीण कुमार, ठीक है। और तो देखिए ये पोस्ट करने का मतलब ये है, देखो ये पूरा काम जो है ये अक्टूबर में इतना काम हो चुका है जो भी यहाँ पे दिया गया है, और न्यूज़पेपर में आता रहता है। और अब अभी भी ये प्रोसेस चल ही रही है, आप देख सकते हैं। आज भी ये विज्ञप्ति जारी की गई है कृषि निदेशालय की तरफ से, जिसका वीडियो मैं आज सुबह बना के आप लोगों को जानकारी दे चुका हूँ। तो इसमें जो पंद्रह सौ चौंसठ जो रिस्पोंडेंट हैं उनसे फिर से एक बार उनको मौका दिया गया है कृषि विभाग की तरफ से, अगर कोई बचा है तो वो अपना जो भी डॉक्यूमेंट्स है जमा करके इसमें मौका ले सकता है, ठीक है। तो ऐसा इसलिए किया जा रहा है ताकि ये भर्ती आ जाए और बाद में जाके कोर्ट में ना फंस जाए। अगर कोई बच जाता है, अगर वो कोर्ट चला गया तो पूरी की पूरी भर्ती अटक जाएगी, ठीक है, समझ रहे हैं ना आप लोग। तो जब कोर्ट में अगर भर्ती चली गई तो उसमें कितने साल लगेंगे ये कोई भी नहीं कह सकता, इसीलिए ये पहले थोड़ा टाइम लिया जा रहा है और इस भर्ती को सुचारू रूप से पूरा किया जा सके, ठीक है। तो आप लोग इससे घबराइए मत, ये तो छात्रों के फेवर में ही काम हो रहा है कि ये तीन बार ये निकाली जाती है। तो आपको बता दें ये छात्रों के फेवर का ही काम हो रहा है, इसमें टाइम ज़रूर लग रहा है लेकिन ये बिल्कुल सही काम हो रहा है ताकि भर्ती कोर्ट में जाके ना फंसे और जल्द से जल्द आपकी भर्ती पूरी की जाए, ठीक है। तो मंत्री जी ने भी यही अपनी पोस्ट में भी बताया था, ठीक है। तो यही सब यहाँ पे लिखा हुआ है। तो अक्टूबर से ये प्रोसेस चल रही है। पहले UPSSSC की तरफ से ये नोटिस आया था जिसमें छात्रों को मौका दिया गया था, जो अक्टूबर में नोटिस आया था। उसके बाद अब कृषि विभाग की तरफ से ये आया है, लेकिन कृषि विभाग ने इतना लेट ये विज्ञप्ति निकाली है, इसको भी जल्दी करना चाहिए था थोड़ा, जिससे कि ये भर्ती जल्दी आ सके और कृषि छात्रों को ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े। और एक बात बता दें आप लोगों को, मंत्री जी को अभी जाना है C S A university, C S A में कन्वोकेशन होने वाला है, ऐसी न्यूज़ प्राप्त हो रही है। तो मंत्री जी वहाँ जाएंगे और छात्र वहाँ पे AGTA से रिलेटेड सवाल ज़रूर पूछेंगे, इसीलिए इसीलिए मंत्री जी भी पोस्ट कर रहे हैं और AGTA भर्ती से रिलेटेड जो है जानकारी जुटा के और पोस्ट कर रहे हैं और AGTA का संज्ञान ले रहे हैं, ठीक है।
तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, आप लोगों की भर्ती का काम हो ही रहा है। और जो न्यूज़पेपर में आया था यही सब जो मंत्री जी ने लिखा हुआ है यही सब है, और इसको मैंने डाल दिया था टेलीग्राम कम्युनिटी टैब में, आप लोगों ने पढ़ ही लिया हो। तो जो मंत्री जी ने ट्वीट किया था वही सब है यहाँ पे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इस लेटर के बारे में जो आप देख सकते हैं दोस्तों, लिखा गया है सचिव की तरफ से उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, मतलब UPSSSC के सचिव जी की तरफ से ये लिखा गया है। कृषि निदेशक उत्तर प्रदेश लखनऊ, मतलब कृषि विभाग को लिखा गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लेटर 23 नवंबर 2023 का, और विषय जो है उत्तर प्रदेश शासन के अद्यतन अधिनियम नियमों शासनादेशों के अनुसार सीधी भर्ती के रिक्त पदों की गणना करने हेतु निर्धारित प्रारूप पर त्रुटि रहित अधियाचन उपलब्ध कराए जाने हेतु। तो त्रुटि रहित अधियाचन ये फिर से मांगा गया है। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने एक जानकारी दी थी आप लोगों को, पहले UPSSSC को जो पदों की संख्या प्राप्त हुई वो चौंतीस सौ छियालीस का अधियाचन प्राप्त हो चुका था। उसके बाद एक सूचना निकल के आई थी कि पेट 2022 के अलावा पेट 2023 से भी AGTA की वैकेंसी आएगी। ये दूसरा विज्ञापन होगा। ये चौंतीस सौ छियालीस वाला इसलिए लेट हो रहा था क्योंकि इसमें 2013 का ये मैटर 906 लोगों का था, इसलिए लेट हो रहा था। इसके आगे जो भी AGTA के विज्ञापन आएंगे फ्यूचर में कभी भी आए तो वो इस तरह की किसी भी प्रॉब्लम से नहीं गुजरेंगे, तो वो अपने समय से आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन इसी बार के लिए ये रोड़ा लगा हुआ था 906 लोगों का या जो भी है कोर्ट का मैटर था, तो इसलिए विज्ञापन आने में देर हुई। तो ये चौंतीस सौ छियालीस के अलावा जो दूसरा अधियाचन पहुंचा था तो ये उसी पोस्ट के लिए है। तो इसमें पत्र संख्या पहले ये अधियाचन पहुंचा, दूसरा अधियाचन ये अठारह सौ तिरपन का पहुंचा। तो अभी तक विज्ञापन तो आ नहीं पाया है, इसीलिए आयोग की तरफ से, सचिव जी की तरफ से ये लेटर लिखा गया है कि दोनों विज्ञापन में जो पदों की संख्या है इन दोनों को मिला के एक विज्ञापन निकाला जाए। तो यहाँ पे ये बात साफ साफ लिखी हुई है, आप देख सकते हैं उक्त अधियाचनों में अधियाचित पदों पर चयन है तो विज्ञापन का प्रकाशन नहीं हुआ है, अतः उक्त दोनों अधियाचनों एवं अधियाचित कुल रिक्त पदों को संकलित कर एक संकलित अधियाचन उपलब्ध कराया जाना अपेक्षित है। मतलब इन दोनों को मिला के एक अधियाचन प्राप्त कराया जाए जिससे कि कुल रिक्त अधियाचित पदों पर चयन है एक विज्ञापन प्रकाशित कर चयन की कार्रवाई प्रारंभ की जाए, ठीक है। आगे और भी बहुत कुछ लिखा हुआ है, आप लोगों ने इसको पढ़ सकते हैं, और पहले भी मैंने लेटर ये टेलीग्राम पे डाल दिया था तो वहाँ पे आप जाके पढ़ सकते हैं। तो अब जो है ये दोनों जो अधियाचन मिले थे AGTA भर्तियों के, तो इन दोनों को मिला के, तो दोनों पद जब मिला दिए जाएंगे तो यहाँ पे आपके दोनों पद बन जाएंगे लगभग बावन सौ निन्यानवे, मतलब कह सकते हैं सीधा सीधा तिरपन सौ पदों पे ये भर्ती का विज्ञापन आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो अब विज्ञापन काफ़ी बड़ा हो गया है और अब इसमें जो फिर से अधियाचन जो मांगा गया है वो प्राप्त जानकारी के अनुसार जो कृषि विभाग है वो इसको दस से पंद्रह, दस से पंद्रह दिसंबर तक भेज देगा, ठीक है। दस से पंद्रह दिसंबर तक आयोग को वापस भेज देगा। और ये अब ये फाइल नहीं जाती है, मतलब ऑनलाइन ही ये काम हो जाता है, अधियाचन का पूरा काम ऑनलाइन होने लगा है, तो अब इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है।
तो 10 से 15 दिसंबर तक ये अध्याचन पहुँच जाएगा। और इसके अलावा ये कृषि निदेशालय की तरफ से जो विज्ञप्ति जारी की गई है, इसमें आप लोग देख सकते हैं, देख सकते हैं आप लोग कि 20/12/2023 तक जो है वो समय दिया गया है छात्रों को। तो 20/12/2023 तक ये पूरी प्रोसेस चलने वाली है, ठीक है। तो 20/12/2023 तक कृषि विभाग को उन छात्रों का ब्यौरा प्राप्त होगा। अगर कोई बचा हुआ है तो वो तुरंत भेज देगा UPSSSC को, ठीक है। तो इस बेस पे हम कह सकते हैं पूरी प्रोसेस इस महीने ये चलने वाली है। तो दिसंबर में आपका AGTA का विज्ञापन नहीं आने वाला है, ठीक है। बहुत ही मुश्किल है, दिसंबर में आपका AGTA का विज्ञापन नहीं आने वाला है। वैसे तो देखिए UPSSSC के लिए कोई चीज़ नामुमकिन नहीं है, अपनी पर आ जाए तो दो दिन में विज्ञापन निकाल दे, ठीक है। लेकिन जो जानकारी मिल रही है उस हिसाब से दिसंबर में AGTA का विज्ञापन बहुत ही मुश्किल है और ये विज्ञापन आपको जनवरी में ही देखने को मिल सकता है, ठीक है। जनवरी में फिर 2022 से ही आपको विज्ञापन देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर ज़्यादा लेट हुआ, क्योंकि पेट 2022 की वैलिडिटी वो जनवरी में ही समाप्त होने वाली है, 24-25 जनवरी तक। अगर ये विज्ञापन उससे पहले आ जाता है तब तो ठीक है, पेट 2022 से ही आएगा। और अगर 23 का रिजल्ट आ गया और तब तक ये विज्ञापन नहीं आ पाया 24 या 25 जनवरी तक, तो फिर ये विज्ञापन आपको पेट 2023 से ही देखने को मिल पाएगा। आयोग का काम है विज्ञापन निकालना। पेट 2022 और जैसे ही ख़त्म होगा वैसे ही पेट 2023 की वैलिडिटी स्टार्ट हो जाएगी। फ़र्क आयोग को कुछ नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि ये विज्ञापन जो है वो लोकसभा इलेक्शन से पहले पहले जारी करने वाला है आयोग। तो अभी लोकसभा इलेक्शन में थोड़ा टाइम है, तो उससे पहले तो ये विज्ञापन आ ही जाएगा। और हर पेट से विज्ञापन जारी करने हैं, तो पेट 2022 से विज्ञापन आ भी चुके हैं, आठ नौ दस विज्ञापन जारी किए जा चुके हैं टोटल मिला के। तो अब पेट 2023 से भी भर्तियां देखने को मिलें, इसलिए कुछ विज्ञापन बचा के भी रखे गए हैं। और AGTA 5000 पदों से ज़्यादा, लगभग तिरपन सौ पदों पर ये भर्ती होने वाली है। तो काफ़ी बड़ा ये विज्ञापन हो रहा है, जिसका आ, सरकार भी चाहेगी कि हम इलेक्शन में इसका फ़ायदा उठाएं और लोकसभा इलेक्शन में इसका फ़ायदा उठाया जाएगा, ठीक है। क्योंकि कोई भी सरकार हो और सब काम इसी बेस पे होते हैं, कोई भी सरकार हो, किसी भी पार्टी की सरकार हो, कि उस पार्टी को फ़ायदा हो उसके काम से, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात बोलना चाहूँगा, अगर पेट 2022 से ही आप लोगों को विज्ञापन चाहिए तो देखिए दिसंबर में आना तो बहुत ही मुश्किल है। तो इसके लिए जनवरी में ये विज्ञापन आ सके तो उसके लिए आप लोगों को एक धरना प्रदर्शन भी रखना पड़ सकता है अगर ज़रूरत हुई तो। वैसे तो समय समय पे न्यूज़ मिलती रहेगी कि क्या हो रहा है आयोग में। और विज्ञापन जो है मैं देखिए न्यूज़ ही दे सकता हूँ, मैं अपने घर से विज्ञापन नहीं निका, निकालना है मुझे, विज्ञापन आयोग को निकालना है। तो वहाँ पे जो भी जानकारी दी जाती है वो आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। अब वहाँ से जो जानकारी दी जाएगी वही बता पाऊँगा ना। अब क्योंकि विज्ञापन आयोग को ही निकालना है, समझ रहे हैं ना आप लोग। और इसमें कुछ छात्रों का नुकसान हो सकता है जिन्होंने पेट 2022 दिया है, पेट 2023 नहीं दिया है। अगर 23 में ये विज्ञापन चला गया तो उन छात्रों का बहुत नुकसान हो जाएगा। इसीलिए छात्र पूरी कोशिश करेंगे कि पेट 2022 से ये विज्ञापन आए। तो यहाँ पे आप लोगों को अभी की स्थिति के अनुसार बता दें तो 80 परसेंट उम्मीद है पेट 2022 से ही आपका विज्ञापन आ रहा है और सिर्फ बाईस बीस परसेंट उम्मीद है, चांस है कि पेट 2023 में विज्ञापन चला जाएगा, ठीक है। इसीलिए आप लोगों को अगर विज्ञापन चाहिए तो ज़रूरत पड़ी आगे तो आप लोगों को बता दिया जाएगा। एक बड़े धरना प्रदर्शन के लिए आप लोग तैयार रह गया तैयार रहिए, ठीक है। तो आगे जो भी अपडेट होगी इससे रिलेटेड बता दूंगा। और तो दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पे जितनी भी कमेंट की थी इस भर्ती से रिलेटेड, जितने भी कमेंट आए थे सभी के जवाब इस वीडियो में मिल गए होंगे आप लोगों को। और फिर भी अगर आप लोगों का कोई सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, इस वीडियो में मैं आप लोगों को रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। और AGTA भर्ती से रिलेटेड ऐसी और जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।